हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के हम इस इंपॉर्टेंट सेशन को, जो हमारा jkp solve paper, जहां पूरा का पूरा 100 मार्क्स का पेपर रहेगा। आपने इस पेपर को पूरा अंतिम तक जो लगाना है और अंतिम में अपना स्कोर जो ज़रूर बताना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के हम इस इंपॉर्टेंट सेशन को। आपने वीडियो में अंतिम तक ज़रूर बने रहना है और तभी आपको जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, कंप्लीट प्रेपरेशन आपकी होगी। आज हमने लाइव सेशन इसलिए नहीं करा क्योंकि आपका जो ऐसे जो कंप्लीट टेस्ट था वो लेना था, जिसकी वजह से यहाँ पे थोड़ा सा समय जो लग गया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को। तो चलिए फ्रेंड्स, इसमें मेरी जो चार सेक्शंस आपकी रहेंगी, जीके, reasoning, English और मैथ। सबसे पहले मैं reasoning से जो स्टार्ट है वो करूंगा और आपने भी इसको अच्छे से जो लगाना है और अच्छे से अच्छे अपनी प्रेपरेशन जहाँ पे बतानी है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो हमें दिया गया है 4, 12, 36, 108 और नेक्स्ट नंबर पूछा हुआ है। तो कैसे जहाँ पे नंबर है जो वो बन रहा है, 4 की 12 बनाया, यानी कि 4 को 3 से मल्टीप्लाई किया तो 12 बना। उसके बाद 12 है, 12 को 3 से मल्टीप्लाई करा तो 36 बना और 36 को 3 से मल्टीप्लाई करा तो 108 बना। और 108 को हम किसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, 108 को जब हम 3 से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, 108 को जब हम 3 से मल्टीप्लाई करेंगे 24, 3 1 जा 3 कितना आएगा, 324 is the right answer इस क्वेश्चन का हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा T R P N L। तो T R P N L जहाँ पे आपको दिया गया और नेक्स्ट नंबर हमें जहाँ पे पूछा गया। देखिए टी से आर पे आया, टी होता है 20 नंबर पे और आर होता है 18 पे, यानी कि 2 नंबर पीछे आया। उसके बाद पी से भी 2 नंबर पीछे आया, ठीक है, पी से 2 नंबर पीछे क्या आ जाएगा, एन, और एन से 2 नंबर पीछे जहाँ पे कहाँ पे आ गया, एल पे, और एल से अगर हम 2 नंबर माइनस करेंगे तो हम कहाँ पे पहुँच जाएंगे, जे पे, और जे से अगर हम 2 नंबर माइनस करेंगे तो कहाँ पे पहुँच जाएंगे, एच पे। जे और एच, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाएगा। Option number B is the right answer इस क्वेश्चन का आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपने बताना है जो नीडल है वो किससे संबंधित है, क्लॉक से। इसी तरह आपने बताना है व्हील किससे संबंधित होगा, वॉक से, रोड से, व्हीकल से या ड्राइविंग से। तो जो नीडल है, नीडल किस में प्रेजेंट होती है, क्लॉक में, इसीलिए आपने बताना है जो व्हील है वो कहाँ पे होते हैं, तो व्हील किस में होते हैं, व्हीकल में होते हैं। Option number C is the right answer इस क्वेश्चन का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं जो बात करूं, जो कार है, कार जो कहाँ पे होती है, गैराज में, ठीक है, यानी कि टेम्परेरली पार्क की जाती है। और एरोप्लेन बताना आपने कहाँ पे किया जाता है, पोर्ट में, डिपो में, हैंगर में या हार्बर में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, हैंगर। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाएगा, hangar is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है एस, ए सी ई। तो एस का जहाँ पे क्या किया गया, एच आई एल और एम ओ क्यू आपने बताना है, ठीक है। देखिए ए से क्या बना है, सबसे पहले एच, ए से कहाँ पे गए हैं, एच पे, यानी कि एच का नंबर कितना होता है एट, यानी कि प्लस सेवन किया गया है। उसके बाद हमने क्या किया है, सी से, सी से कहाँ पे आया, आई पे, यानी कि थ्री सी होता है और आई का नंबर होता है नाइन, तो यानी कि तीन से नौ जाने तक प्लस छः बढ़ाए हैं। उसके बाद है ई, ई का नंबर कितना होता है पाँच और एल का नंबर होता है बारह, तो जहाँ पे कितने बढ़ाए हैं, दोबारा से सात बढ़ाए हैं, पहले सात फिर छः फिर सात। इसी तरह हम एम से भी बढ़ाएंगे, एम का नंबर होता है तेरह, इसमें सात बढ़ाएंगे तो बीस आ जाता है, तो बीस किसका नंबर होता है, टी का। उसके बाद है ओ, ओ का नंबर होता है पंद्रह, पंद्रह में छः बढ़ाएंगे तो इक्कीस आ जाता है, तो इक्कीस किसका नंबर होता है, यू का। क्यू, क्यू में सात बढ़ाएंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास, एक्स आ जाएगा। T U X, option number A is the right answer इस क्वेश्चन का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेवन इज टू फिफ्टी सिक्स और नाइन हमने बताना है, यानी कि सेवन का square forty nine plus seven, forty nine plus seven कितना हो गया फिफ्टी सिक्स, और नाइन का, नाइन को नाइन से एटी वन और प्लस नाइन करेंगे तो ninety, option number C is the right answer इस क्वेश्चन का हो जाएगा। नाइन्टी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, इन सब में आपने बताना है डिफरेंट कौन सा है, पोलर बियर, रेनडियर, जॉक या लेपर्ड। तो जहाँ पे क्या है, जहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, जो लेपर्ड है, लेपर्ड को छोड़ के बाकी जितने भी हैं वो सब कहाँ पे फाउंड होते हैं, पोलर रीजन में फाउंड होते हैं। लेपर्ड जो है वो पोलर रीजन में फाउंड है जो नहीं होता, तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, option number D is the right answer इस क्वेश्चन का आपका <clears throat> हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। Fifty one, sixty four, one twenty one, one forty four. तो इन सब में सिक्सटी फोर किसका स्क्वायर है आपका, एट का, वन ट्वेंटी वन इलेवन का और वन फोर्टी फोर ट्वेल्व का स्क्वायर है। तो फिफ्टी वन जहाँ पे किसी का भी आपका जो स्क्वायर है वो नहीं है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, fifty one, option number A is the right answer इस क्वेश्चन का हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका डी सी बी। तो डी सी बी में क्या हुआ, डी से एक माइनस सी, सी से एक माइनस बी। इसी तरह नेक्स्ट हमने चलते जाना, जो नेक्स्ट हमारा आ जाएगा, नेक्स्ट हम बात करें एन में से एक माइनस एम, एम में से एक माइनस एल। तो पी में इधर क्या हो गया, प्लस क्यू हो गया, पी में प्लस क्यू हो गया, माइनस <coughs> नहीं हुआ। अगर इसमें माइनस नहीं हुआ <coughs> तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, जो सी है इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं बात करूं जहां पे आपने बताना है कौन सा वर्ड इस क्वेश्चन से जो फॉर्म है वो नहीं हो रहा, ठीक है। आर्किटेक्चर में से आपने बताना है। देखिए सबसे पहले टैक्ट, टी ए सी टी, जहाँ पे टी भी है, ए भी है, सी भी है, चैट तो टी ए सी टी सब है, ओ नहीं है। जहाँ पे ओ जो वर्ड है टॉर्च, जहाँ पे आर्किटेक्चर में ओ नहीं है। अगर आर्किटेक्चर में ओ नहीं है इसका मतलब टॉर्च इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाएगा। Option number C is the right answer इस क्वेश्चन का हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपने बताना है इधर हम क्या रिप्लेस करेंगे, क्या इंटरचेंज करेंगे जिसकी वजह से जो इक्वेशन है जो वो बिल्कुल करेक्ट जहाँ पे बन जाएगी, ठीक है। तो इधर क्या मेरे पास हो रहा है, क्या दिया गया फाइव प्लस सिक्स, उसके बाद divided by three minus twelve multiply two, तो हमने सेवनटीन बनाना है। देखिए अगर हम इस रिलेशन को जहाँ पे रखेंगे, थ्री को टू से डिवाइड किया तो कितना आता है, सिक्स आता है, ठीक है। तो फाइव प्लस टू कितना हो जाएगा सेवन, और सेवन माइनस ट्वेंटी फोर, तो सेवन माइनस ट्वेंटी फोर कितना आता है, सेवन माइनस ट्वेंटी फोर तो <clears throat> माइनस सेवनटीन होता है, ये आपका रॉन्ग हो जाएगा जो पहले का दिया है। तो हमने जहाँ पे क्या डालना पड़ेगा, देखिए तो प्लस सिक्स यहाँ पे रहेगा और जहाँ पे डिवाइड है वहाँ पे अगर हम मल्टीप्लाई डालते हैं, डिवाइड की जगह अगर मल्टीप्लाई डाल देते हैं, ठीक है, डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई डाल देते हैं और मल्टीप्लाई की जगह डिवाइड डाल देते हैं, इनको इंटरचेंज करके देखते हैं फिर क्या बनता है। सिक्स थ्री जा एटीन प्लस फाइव ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी थ्री आ जाएगा, ट्वेंटी थ्री माइनस टू को सिक्स से डिवाइड करेंगे तो six, twenty three minus six seventeen, तो इसका क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई और डिवाइड, यानी कि option number A is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा। Option number A is the right answer इस क्वेश्चन का आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या किया गया है फोर सिक्स टू, तो देखिए फोर में से एक माइनस किया थ्री, सिक्स में से एक माइनस किया फाइव, टू में से एक माइनस किया तो वन, थ्री में से एक माइनस किया टू, नाइन में से एक माइनस किया एट और एट में से एक माइनस किया तो सेवन, नाइन में से एक माइनस किया तो एट, फाइव में से एक माइनस किया तो फोर, सिक्स में से एक माइनस किया तो five, eight forty five. Option number B is the right answer इस क्वेश्चन का आपका हो जाएगा। Option number B is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ जाएगा तो मीनिंगफुल ऑर्डर में आपने इनको अरेंज करना है। सबसे पहले क्या आ जाएगा आपका साइट, प्लान, मनी। जब सबसे पहले क्या हो जाता है फ्रेंड, सबसे पहले तो मनी चाहिए, मनी के बाद कोई एक दिशा चाहिए, साइट चाहिए, साइट के बाद आपके पास क्या होना चाहिए, एक प्लान होना चाहिए, और प्लान के बाद आपके पास क्या होना चाहिए, बिल्डिंग होनी चाहिए, और बिल्डिंग के बाद आपका क्या आ जाएगा रेंट, यानी कि सबसे पहले आएगा फोर वाला, ठीक है, सबसे पहले फोर वन टू फाइव थ्री, तो option number A is the right answer इस क्वेश्चन का हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा जहाँ पे हेल्थ है, तो जहाँ पे क्या दिया गया आपको हेल्थ, तो हेल्थ का क्या किया गया, हेल्थ को आप देख सकते हो एच से क्या बनाया गया जी, एच से जी बनाया यानी कि एक माइनस किया है। इसी तरह हम एन से भी एक माइनस करेंगे तो कहाँ पे पहुँच जाएंगे जी पे, ठीक है। तो अगर हम एन में से भी एक एन से एक माइनस करेंगे तो कहाँ पहुँच जाएंगे, एम पे। एन में से एक माइनस करेंगे तो कहाँ पहुँच जाएंगे, एम पे, ठीक है। जैसे आप एच में से एक माइनस करो तो कहाँ पहुँचते हो, जी पे, तो जी पे पहुँच गए। एच में से एक माइनस किया तो जी। हमें इसी तरह जो एन है, एन में से एक माइनस करेंगे तो कहाँ पहुँच जाएंगे, एम पे, ठीक है। तो लास्ट वाला वर्ड देखना है आपने एम, तो लास्ट वाला वर्ड एम कहाँ पे फॉर्म हो रहा है, बी में। Option number B is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको दिया गया है, <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है a father is twice his son, एक फादर है वो अपने सन से कितना है, ट्वाइस है, ठीक है। तो <clears throat> उसके बाद दो नेक्स्ट आपने ब-, बताना है, मान लेते हैं हम तो a father is twice his son present है, सन की एक्स मानते हैं, फादर की कितनी हो जाएगी, ट्वाइस एक्स हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद क्या आ जाएगा, how many year ago was he three time his son, if son age is, son की अभी एज कितनी हो गई, सन की अभी एज है ट्वेंटी और उसके पापा की अभी कितनी हो जाएगी, फोर्टी, उसके पापा की कितनी हो जाएगी, फोर्टी, ठीक है। और क्या बोला जा रहा है, how many year ago was he three time his son, बताना है कि कितने साल पहले वो अपने जो भी सन से है वो तीन टाइम ज़्यादा जो होगा, ठीक है, तीन टाइम ज़्यादा जो होगा। अगर हम इधर कर दें तो <clears throat> अगर इसमें से टेन माइनस कर दें, इसमें फिर टेन माइनस कर दें, ट्वेंटी में से टेन माइनस करेंगे तो टेन और फादर की कितनी हो जाएगी थर्टी, यानी कि उसके थ्री टाइम हो जाएगी। कब, टेन साल पहले। तो ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा इसका, B is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपने बताना है मिसिंग नंबर, जहाँ पे पूरे कॉलम में आपने मिसिंग नंबर बताना है। तो जल्दी से आपने मिसिंग नंबर बता देना है, जहाँ पे हमारा मिसिंग नंबर क्या हो जाएगा, ठीक है। तो मिसिंग नंबर आपका क्या हो जाएगा, <clears throat> जो भी नंबर हमारे क्या है तो आपने देखना है जो नंबर सेंटर में है, ठीक है, जो नंबर सेंटर में है वो आपने देखना है कि कैसे बन रहा है, ठीक है, जो नंबर सेंटर में है वो कैसे बन रहा है। तो सेंटर वाला नंबर आपसे बन जाएगा, जैसे देख सकते, सकते हो आप, जो नंबर सेंटर में है वो कैसे बन रहा है। कॉलम में इलेवन और टेन कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन और सेवन ट्वेंटी एट। ऐसे भी देखिए इलेवन और थ्री ट्वेंटी फोर और फोर ट्वेंटी एट, फोर्टीन और वन फिफ्टीन, फिफ्टीन और थर्टीन कितने हो गए ट्वेंटी एट। इसी तरह इधर से भी बनाएंगे, तेरह और सात बीस, बीस और आठ अट्ठाईस, तो आठ इसका राइट आंसर आ जाएगा। यानी कि कॉलम और रो का जब हम सम, इसका सम, इसका सम, इसका सम, इसका सम किसके बराबर आ रहा है, ट्वेंटी एट के बराबर आ रहा है। तो जहाँ पे क्या आना चाहिए ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट कब बनता है, जब option number B eight is the right answer इस क्वेश्चन का आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपने बताना है जे फिगर जो पूरी बनके, तो पूरी बनके इसका कब बनेगी जहाँ पे, तो जहाँ पे आपने देखने हैं कितनी <clears throat> साइड्स आपकी हो रही हैं, एक दो तीन चार और पाँच। जहाँ पे देखते हैं एक दो और तीन बन रही हैं, ठीक है, तीन बन रही हैं, ठीक है, एक दो तीन और चार और पाँच बन रही हैं। इसके बाद यहाँ पे भी एक दो तीन चार पाँच बन रही हैं, ठीक है। तो जहाँ पे देखते हैं हम, जहाँ पे कहाँ पे ये सारी की सारी जाइन हो रही हैं, ठीक है, सारी की सारी जाइन कहाँ पे हो रही हैं, इसकी जो भी आ जाएंगी। यहाँ पे देखिए ये वाला ऑप्शन है जो ऑप्शन नंबर सी इसका सही यहाँ पे बन रहा है। उसके बाद नेक्स्ट आपने बताना है कौन सा पैटर्न इसको कंप्लीट करेगा, ठीक है, कौन सा पैटर्न इसको कंप्लीट करेगा। देखिए ये दोनों तो हो नहीं सकते बी और सी, ठीक है, इसका क्या हो सकता है, बी और सी तो हो नहीं सकते, दो ऑप्शन आ रहे हैं जहाँ पे हमारे पास, ठीक है, दो ऑप्शन आ रहे हैं, एक आ रहा है हमारे पास ए, एक आ रहा है डी। तो इन दोनों ऑप्शनों में से हम कैसे इसको पहचानेंगे। देखिए लाइन की जो है जो स्लांट में है ऐसे हैं, तो जहाँ पे बिल्कुल वर्टिकल है, वर्टिकल लाइन इसकी नहीं होंगी, तो स्लांटेड वाली ऑप्शन नंबर डी है, तो डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपने बताना है एम्बेडेड फिगर, तो ना नेक्स्ट क्वेश्चन आपने बताना है जो एम वाली एम्बेडेड फिगर है वो आपकी कहाँ पे हो जाएगी एम्बेडेड फिगर। तो देखिए इसकी एम्बेडेड फिगर कहाँ पे बन रही है, इधर देखते हैं, सबसे पहले ये आ रहा है, ये आ रहा है और ये आ रहा है, यहाँ पे एम्बेडेड फिगर बन रही है, यहाँ पे आपकी नहीं बन रही है, ऑप्शन नंबर ए में आपकी एम्बेडेड फिगर यहाँ पे बन रही है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पेपर फोल्ड। जब आप पेपर फोल्ड करोगे तो पेपर फोल्ड करने के बाद आपका जहाँ पे कैसा बनेगा, पेपर फोल्ड करने के बाद आपने जल्दी से जहाँ पे बताना है, ठीक है। तो पेपर फोल्ड करने के बाद इसका जब ओपन होगा, ठीक है, इसका जब ओपन होगा जहाँ पे इसके कितने बन जाएंगे, ये ऐसे तरीके से बन जाएंगे अपोजिट मैनर में, ठीक है। ऐसे आपने दो देखने हैं, ऐसे वाले दो इसी केस में बन रहे हैं, यहाँ पे बीच में आ रहा है इधर तीन बन रहे हैं, तो ऐसे वाले दो इधर ही बन रहे हैं, बिल्कुल क्लियर। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका आ जाएगा। तो जहाँ पे आपने मिरर इमेज बतानी है, ठीक है, जहाँ पे आपने क्या बतानी है, मिरर इमेज बतानी है। तो जहाँ पे मिरर इमेज इसकी क्या हो जाएगी, जो वाला ये वाला पार्ट है वो इस मिरर के अपोजिट में आ जाएगा, तो इस मिरर के अपोजिट में ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपने बताना है, रिलेशनशिप बताना है इंजीनियर, डॉक्टर और प्यूपल में, ठीक है, इंजीनियर, डॉक्टर और प्यूपल में। सबसे पहले जो प्यूपल होते हैं वो इंजीनियर भी होते हैं और डॉक्टर भी होते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट जहां पे आपका राइट आंसर है वो बन रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम जहां पे डिस्कस करते हैं, जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, देयर आर फाइव हाउसेस, कितने हाउसेस है हमारे पास, <clears throat> पांच हाउसेस है एक रो में। A is the right side of B, जो ए है वो बी की राइट साइड में है, जो ए है वो बी की राइट साइड में है, and left side of C, C के लेफ्ट, लेफ्ट साइड में है। उसके बाद O is the second to the right of A, जो ए है वो सेकंड राइट है ए की तरफ। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, B is the right of D, तो बी किसके राइट में है, डी के, ठीक है, ये आ जाएगा आपका। तो पूछा गया है जहाँ पे मिडल पे किसका हाउस है, तो मिडल में किसका हाउस है, ए का। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, A is the right answer जहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपने बताना है, नेक्स्ट क्वेश्चन जहाँ पे आपने स्टेटमेंट और कंक्लूजन आपको दिया गया है। सम लीव्स आर रूट्स, यानी कि कुछ लीव्स हैं, ये लीव्स आ जाएंगे, ये लीव्स मानते हैं, कुछ लीव्स, कुछ लीव्स क्या है मेरे पास, रूट्स हैं। सम लीव्स आर रूट्स, यहाँ पे रूट्स आ गए। और सम रूट्स आर स्टेम, कुछ रूट्स क्या है मेरे पास, स्टेम है, कुछ रूट्स क्या है, स्टेम है। Some roots are stem, all flowers are stem, जितने भी फ्लावर है वो किस में आ रहे हैं, स्टेम्स में आ रहे हैं, ये हो जाएंगे फ्लावर। पहला कंक्लूजन क्या पूछा गया हमारा, पहला कंक्लूजन पूछा गया no flower is a leaf, कोई भी फ्लावर लीफ नहीं है, ठीक है, कोई भी फ्लावर लीफ नहीं है, बिल्कुल जहाँ पे फ्लावर तो इसमें आ रहे हैं। सम लीव्स आर स्टेम, कुछ लीव्स स्टेम है, कुछ लीव्स स्टेम है, कोई भी फॉलो यहाँ पे नहीं हो रहा। ऑप्शन नंबर इसका डी है, यानी कि neither conclusion one nor follow, ठीक है, इसका क्या हो जाएगा आपका, ये वाला राइट आंसर है वो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपने पुश का सिंबल बताना है, पुश का पी यू एस एच, यहाँ पे देखते हैं पी, तो पी का कितना यहाँ पे सिंबल बन रहा है हमारे पास, वन और जीरो, तो वन और जीरो वाला एक दो ऑप्शन आ रहे हैं, सी या ए, ठीक है, तो बाकी ऑप्शन तो नहीं होंगे, तो पी आ जाएगा। उसके बाद सी देखते हैं, पी यू, यू वाला क्या आ रहा है मेरे पास, फोर और फाइव ऑप्शन है, फोर और फाइव नहीं आ रहा, और कोई यू ढूंढते हैं, यू वाला हमारा कहाँ पे आ जाएगा, तो <clears throat> फोर और फाइव ही आ रहा है इसका, टेन और फोर्टी फाइव, टेन और forty five, option number C इस क्वेश्चन का राइट आंसर है जो आपका हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे हमारा जो कौन सा सेशन था फर्स्ट, यानी कि जो reasoning पार्ट था वो हमारा कंक्लूड हो चुका है। अब हम डिस्कस करेंगे इसका जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और जीके के बाद हम बात करेंगे इंग्लिश और मैथ की, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम जीके नहीं, सबसे पहले तो इसका इंग्लिश डिस्कस कर लेते हैं, इंग्लिश के बाद हम नेक्स्ट जो मैथमेटिक्स करते हैं, फिर जीके जहाँ पे डिस्कस है वो करते हैं, ठीक है। <clears throat> चलिए जहाँ पे हमारा इंग्लिश का जो पार्ट है वो जहाँ पे आ चुका है, ठीक है। इंग्लिश के पार्ट में आपने बताना है जहाँ पे एरर कौन से पार्ट में है, तो ऑप्शन आपको दिया गया है we discuss about the problem so thoroughly, ठीक है, discuss about the problem so thoroughly, एक पार्ट ये है। On the eve of examination, second यहाँ पे ये आ जाएगा फाउंड that, तो जहाँ पे आपने बताना है कौन से पार्ट में आपका जो एरर है वो जहाँ पे हो जाएगा, तो जहाँ पे क्या हो जाएगा we discuss about the problem so thoroughly, तो जहाँ पे जो आपका क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, <clears throat> जो पार्ट ए हो जाएगा जहाँ पे, वहाँ पे एरर है, तो <clears throat> जहाँ पे जो प्रीपोजिशन है वो ऐड करने की जो भी जहाँ पे सो जहाँ पे वो नीड नहीं थी, तो जहाँ पे क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आपका an Indian ship laden with merchandise got drown in the Pacific, तो जहाँ पे क्या आ जाएगा जो गॉट ड्राउंड है, गॉट ड्राउंड इनकोरेक्ट हो जाएगा, गॉट ड्राउंड क्या हो जाएगा इनकोरेक्ट, क्या आ जाएगा वास ड्राउंड, क्या आ जाएगा गॉट की जगह वास ड्राउंड इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका आ जाएगा it could not up, it could not up up a hotel because there they were the boarding and lodging charges were exorbitant, बिल्कुल जहाँ पे सही है, इसमें कोई भी एरर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपने जो भी बताना है The small child does whatever his father has done, did, does या हैड डन। तो जल्दी से आपने इसका राइट आंसर बताना है, ठीक है। तो जहाँ पे क्या आ जाएगा, जहाँ पे क्या आ जाएगा, the child does whatever his father does. तो जहाँ पे क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आपका आ जाएगा, does is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा आ जाएगा, there are not many man who are so famous that they are frequently referred to by their initial, signature, picture या मिडल नेम्स। तो जल्दी से आपने बताना है। तो जहाँ पे क्या हो जाएगा, there are not many mans who are so famous that they are frequently referred to by their initials. Option number A is the right answer इस क्वेश्चन का आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, the man dash my house was a cheat, to whom I sell, to whom I sell, to who I sell, who was sold to, to whom I sold. जल्दी से आपने बताना है। तो इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, to whom I sold, to whom I sold my house was a cheat. Option number A is the right answer इस क्वेश्चन का हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका आ जाएगा, he is too important dash any delay, to tolerate, to tolerating, at tolerating या विद टॉलरेटिंग। जल्दी से आपने बताना है। जहां पे क्या हो जाएगा हमारा, to tolerate, he is too important to tolerate any delay. Option number A is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा, इडियम एंड फ्रेज आपने बताने हैं। My friend is quite hard hearted, quite hard hearted. तो my friend is quite hard hearted आपने बताना, इमोशनल, क्रूअल, र्यूड या सेंटिमेंटल। तो इसका आपने राइट आंसर बताना है। Option number B cruel is the right answer इसका हो जाएगा। My friend is quite cruel, option number B is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा movers and shakers. Next question क्या आ जाएगा आपका, मूवर्स एंड शेकर्स, ठीक है। मूवर्स एंड शेकर्स आपने बताने हैं। People who get things done. उसके बाद नेक्स्ट क्या आ जाएगा आपका, डांसर, ड्राउन्स जहाँ तो सर्वेंट, ठीक है। तो इसका क्या आ जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ए। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, मूवर एंड शेकर्स में क्या आ जाता है, people who get things done. Option number क्या हो जाएगा, A is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा। People who gets things done, option number A is the right answer. Next question, to grease the palm, to play with grease, to bribe, to submit, to break promise. To grease the palm आपने बतानी है। टू ग्रीस दी पाम क्या हो जाता है, टू ब्राइब, जाने की टू ब्राइब जाने की जो क्या करना, स्कैम करना किसी चीज़ में, घूस लेना। तो to bribe option number B is the right answer इस क्वेश्चन का आ जाएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड आपने बताने हैं, एफिशिएंट, ट्रीटमेंट, बेटरमेंट, एम्प्लॉयड। तो जहाँ पे करेक्ट स्पेलिंग आपने बताने हैं, तो करेक्ट स्पेलिंग आपके यहाँ पे कौन से हैं, treatment, T R E A T M E N T, treatment. Option number इसका क्या हो जाएगा, ट्रीटमेंट का option number B is the right answer इस क्वेश्चन का आ जाएगा, option number B is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा आपका foreign, F O R E I G N, F O R E I N E, F A R I G N, F O R E I N. तो जहाँ पे करेक्ट स्पेलिंग आपके क्या हो जाएंगे, foreign, F O R E I G N, option number A is the right answer और शानदार आंसर आपका हो जाएगा, option number A is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा फेथफुली, सिंसियरली, ट्रूली, इफेक्शनली। तो जहाँ पे करेक्ट स्पेलिंग आपने बताने हैं, जो क्या हो जाएंगे आपके sincerely, option number B is the right answer इस क्वेश्चन का हो जाएगा, sincerely is the right answer, right option आपका आ जाएगा। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आपके आ जाएंगे, a paper written by hand, जो पेपर रिटन बाय हैंड किया जाता है, हैंडीक्राफ्ट, मैनुस्क्रिप्ट, हैंडीवर्क या थीसिस। तो जल्दी से आपने बताना है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, manuscript, option number B is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा, manuscript is the paper written by hand, option number B is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, a person, a person not sure of the existence of God, जिस पर्सन को श्योर नहीं हो एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड का, सिनिक, एग्नोस्टिक, एथिस्ट या तो थीस्ट। तो जल्दी से आपने बताना है वो क्या हो जाता है आपका, जिसको गॉड का जहाँ पे बिलीव है वो नहीं हो तो वो क्या होता है, थीस्ट, ठीक है, एथिस्ट हो जाएगा, sorry, option number C is the right answer इस क्वेश्चन का आपका हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, <clears throat> not sure existence of God, तो एगोनिस्टिक, सॉरी एथिस्ट नहीं होगा, one who does not believe in God वो होता है atheist, believe in God theist. उसके बाद जो exist, agnostic. Next question, a name adopted by an author in his writing. तो और ऑथर ने जो नेम अडॉप्ट किया होता है राइटिंग में वो क्या होता है, निक नेम, नॉमेनक्लेचर, सिडोनाइम या टाइटल। तो वो क्या होता है, pseudonym. Option number B is the right answer. <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा जहां पे आपने बताना है इंप्रूवमेंट है या नहीं, either he or I am going. तो जहां पे आपने बताना है जहां पे क्या होगा, तो either he or am going, तो जहां पे आपका क्या आ जाएगा इस क्वेश्चन का आपने बताना है जहां पे सब का सब इम्प्रूव है, कोई भी इम्प्रूवमेंट की नीड जहां पे नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, tax payer are to be conscious of their privileges. तो जहाँ पे क्या आ जाएगा, tax payer are to be conscious of their privileges, ठीक है। तो जहाँ पे क्या हो जाएगा, जहाँ पे <clears throat> जो क्या हो जाएगा आर टू की जगह जहाँ पे हैव टू जो आ जाएगा, आर टू की जगह क्या आ जाएगा have to. Option number A is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा, have to is the right answer आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपने बताना है the demonstration past off peacefully, तो पास्ट ऑफ की जगह आपने बताना है आपका क्या आ जाएगा, पास्ट ऑफ का आपने बताना है, ठीक है। तो पास्ट ऑफ का क्या रहेगा जहाँ पे बिल्कुल सेम रहेगा, कोई भी इंप्रूवमेंट करने की जहाँ पे नीड है वो नहीं है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका D is the right answer आपका हो जाएगा। अपोजिट इन मीनिंग आपने बताने हैं। अब एरोगेंट, तो एरोगेंट का अपोजिट क्या हो जाएगा, एरोगेंट का ऑप्शन दिए गया हम्बल, कोवार्ड, इगोइस्टिक, जेंटलमैनली। तो एरोगेंट का आपका क्या हो जाएगा हम्बल, ठीक है। Option number A is the right answer इस क्वेश्चन का आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा विक्ट्रियस, तो विक्ट्रियस आपने बताना है, विक्ट्रियस क्या हो जाएगा डिफीटेड, एनेक्स्ड, डिस्ट्रॉय या वैनिश, वैनिश। तो इसका राइट आंसर आपने बताना है, डिफीटेड का क्या हो जाएगा, करेक्ट एंटोनिम इसका हो जाएगा विक्ट्रियस, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा विक्ट्रियस का आपका जो डिफीटेड आ जाएगा। Option number A is the right answer इस क्वेश्चन का आ जाएगा, option number A is the right answer. Next question आपने बताना है, जो नेक्स्ट क्वेश्चन पर्टिनेंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा आपका पर्टिनेंट आपने बताना है, पर्टिनेंट आपने बताना है इरेशनल, इरेगुलर, इंसिस्टेंट, इररेलिवेंट। तो इसका राइट आंसर आपने बताना है जल्दी से, इररेलिवेंट इस क्वेश्चन का जहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। पर्टिनेंट का क्या हो जाता है irrelevant, option number D is the right answer. Next question आपने बताना है सिनोनिम इसका ऑब्लिटरेट, ऑब्लिटरेट आपने बताना है क्या हो जाएगा, कंस्ट्रक्ट, रिवाइव, एलिमिनेट या तो रिटेन। ऑब्लिटरेट का आपने मीनिंग जो बताना है क्या हो जाएगा eliminate, option number C is the right answer इस क्वेश्चन का आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाएगा अर्बेन, तो अर्बेन का आपने बताना है अनसिविलाइज्ड, क्लमसी, सुआव या रस्टिक। तो जल्दी से आपने बताना है इसका क्या हो जाएगा अर्बेन, ऑप्शन नंबर अर्बेन का क्या हो जाएगा आपका सुबेव, option number A is the right answer आपका आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपने बताना है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाएगा स्कम्ब। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आ जाएगा स्कम्ब। स्कम्ब का आपने बताना है सरेंडर, कॉन्क्योर, ओवरकम या तो कंपोज। तो इसका क्या हो जाएगा सरेंडर का आपका स्कम का क्या हो जाएगा surrender, option number A is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा। <clears throat> अब चलते हैं हम नेक्स्ट अपनी जीके सेक्शन की तरफ। तो जे आ गया फ्रेंड्स हमारा जीके का जो फर्स्ट क्वेश्चन, The revolutionary organisation Abhinav Bharat society, तो अभिनव भारत जो सोसाइटी है वो किसने जहाँ पे फाउंड की गई है, आपने बताना है। जहाँ पे ऑप्शन दिया गया आपको पुलिन बिहारी दास, भगत सिंह, आर्योविंदो घोष, विनायक दामोदर सावरकर। तो आपने बताना है जो अभिनव भारत सोसाइटी है वो एक रेवोल्यूशनरी सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, रेवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन है जो फाउंड किसने की गई है आपकी विनायक दामोदर सावरकर ने, ठीक है, विनायक दामोदर सावरकर और उनके ब्रदर गणेश दामोदर सावरकर ने 1904 में जो अभिनव भारत सोसाइटी थी वो जहाँ पे फाउंड थी वो करी थी। Option number D is the right answer इस क्वेश्चन का हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The Saptanga theory of state, Saptanga theory of state आपने बतानी है, यानी कि theory of seven limbs of the state was propounded by, वो किसने दी गई है? Kalhana in Rajatarangini, Manu in Manusmriti, Kautilya in Arthashastra, Banabhatta in Harshacharita. तो जहाँ पे जो आपका आ जाएगा कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में जो सप्तंगा थ्योरी ऑफ स्टेट थी वो दी थी, ठीक है। तो इन्होंने जहाँ पे सेवन एलिमेंट जो बताए थे, क्या क्या बताए थे? किंग, मिनिस्टर, लैंड, फॉरेस्टस, उसके बाद ट्रेजरी, आर्मी और एलाइस। ये इन्होंने seven limbs of the state रखे थे। किसने? कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में। तो option number C is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Who is the author of the autobiography the Indian struggle? Autobiography आपने द इंडियन स्ट्रगल बतानी है। मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद, जवाहरलाल नेहरू, लाला लाजपत राय, सुभाष चंद्र बोस। ऑटो ऑथर अब बताने हैं, ऑथर कौन है ऑटोबायोग्राफी इंडियन स्ट्रगल के? तो जो ऑटोबायोग्राफी है इंडियन स्ट्रगल वो लिखी है सुभाष चंद्र बोस द्वारा, जिसमें कवर किया गया है 1920 से लेके 1942 तक, ठीक है। तो Subhash Chandra Bose option number D is the right answer इस क्वेश्चन का आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो एजेंडा 21 था रियो सबमिटेड दो हज़ार उन्नीस सौ बानवे का, वो किसके संबंधित था? तो वो आपने बताना है किसके संबंधित था। Combating the consequences causes by the emission of green house, combating the consequences of pollution explosion. उसके बाद नेक्स्ट है technology transfer mechanism, sustainable development. तो इसका आंसर आपने बताना जो क्या हो जाएगा आपका option number D sustainable development, इसका राइट आंसर आपका आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The introduction of local self government in the modern period of India, जो इंट्रोडक्शन है लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की वो किससे संबंधित है? लॉर्ड रिपन से, लॉर्ड इरविन से, डफरिन से या लॉर्ड कैनिंग से? तो लॉर्ड रिपन ने जो इंट्रोड्यूस करी थी self government, local self government अठारह में, ठीक है। और उन्हें father of local self government भी बोला जाता है लॉर्ड रिपन को। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका? Lord Ripon. Option number A is the correct answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट आएगा अहमद शाह अब्दाली ने जो इन्वर्ट करा था इंडिया में फर्स्ट टाइम, किसके कार्यकाल में किया था, कौन से मुगल एम्परर के कार्यकाल में? मोहम्मद शाह के, अहमद शाह के, शाह आलम के, जहाँ तो अकबर के। तो जहाँ पे आपने जल्दी से बताते जाना है, जो अहमद शाह अब्दाली ने इन्वर्ट करा था इंडिया में, इंडिया में सेवन टाइम उन्होंने इन्वेड करा था, किसके रीजन में? मोहम्मद शाह के। Option number A is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The largest planet in our solar system, हमारे प्लैनेट में सबसे बड़ा, जो हमारे सोलर सिस्टम में सबसे बड़ा प्लैनेट कौन सा हो जाएगा? मार्स, यूपिटर, सैटर्न या यूरेनस। तो जहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Jupiter is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, highest peak of the Satpura range, जो सतपुरा रेंज है उनकी हाईएस्ट पीक आपने बतानी है। गुरु शिखर, धूपगढ़, पचमढ़ी या मेंढरगिरी। तो हाईएस्ट पीक बतानी है सतपुरा रेंज की। तो जो सतपुरा रेंज की है उसका कौन सा हो जाता है? माउंट धूपगढ़ जो हो जाता है हाईएस्ट पॉइंट है सतपुरा रेंज का, जो कहाँ पे लोकेटेड है? मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा? Mount Dhupgarh. Option number B is the right answer. Next question आपने बताना है full form of A D F. तो ए डी एफ का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? Automatic data flow. Option number A is the right answer इस क्वेश्चन का आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The minimum interest rate of bank below which it is not viable to lend is known as. जो minimum interest rate of bank आपने बताना है, रिजर्व रेट होता है, base rate, marginal rate, prime lending rate. तो वो क्या आ जाता है आपका? बी आर, यानी कि base rate. Option number B is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, election commission of India is not concern with the election of to the, जो इलेक्शन कमीशन है वो किससे संबंधित नहीं है? Panchayat and municipality, president, vice president या स्टेट लेजिस्लेचर। तो इलेक्शन कमीशन है उनका जो किसको लेके आ जाएगा, जो प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट की इलेक्शन को लेके, उनके पास इसका कोई भी जो कंसर्न है वो नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सुल्तान अजलान शाह कप कौन सी गेम से संबंधित है? टेबल टेनिस, गोल्फ, क्रिकेट या हॉकी।
तो जो सुल्तान अजलान शाह कप है वो किसको लेके है? इंटरनेशनल मैन हॉकी को लेके। Option number D is the right answer इस क्वेश्चन का आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो आएगा, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन जो यूएनओ है वो कब फाउंड हुई थी? 24 अक्टूबर 1945, 24 अक्टूबर 1948, 24 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास, 25 अक्टूबर 1944। तो जल्दी से आपने बताना है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन जो कब जहाँ पे फाउंड करी गई थी, जो फाउंड करी गई थी चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस, इसका ऑप्शन नंबर ए है। बिल्कुल शानदार और राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। When was the parliamentary system introduce in India? Parliamentary system introduce कब करा गया था इंडिया में? 1945 में, 1950 में, 1959 में, 1962 में। तो इसका राइट आंसर आपने बताना है 1959 में जो पंचायती राज सिस्टम था फर्स्ट अडॉप्ट किया गया था राजस्थान में, ठीक है, राजस्थान में। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका? 1959, option number C is the right answer इस क्वेश्चन का आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Per capital income is obtain by dividing national income by, जो हमारा पर कैपिटल इनकम है उसमें जो हम कैसे उसको लेते हैं, किससे डिवाइड करके, टोटल पॉपुलेशन से, टोटल वर्किंग पॉपुलेशन से, एरिया से, जब वॉल्यूम ऑफ कैपिटल यूज से। तो जो पर कैपिटल आपकी इनकम है वो आ जाएगी। इसका क्या मतलब है, किसका मीन हो जाता है, जो पीपल हैं उस इकोनॉमिक यूनिट में कितने हो जाते हैं, ठीक है, total population of the country. Option number A is the right answer इस क्वेश्चन का आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The headquarter of OPEC, headquarter of OPEC बताना है कहाँ पे लोकेटेड है, अल्जीरिया में, तेहरान में, वीना में या पेरिस में। तो हेडक्वार्टर ऑफ ओपेक यानी कि organisation of petroleum exporting country, उसमें क्या आ जाते हैं, इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो 15 नेशन जिसमें जो फाउंड हुए थे 1960 में, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे हो जाता है आपका बगदाद, ठीक है। तो उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे हो जाएगा आपका वीना में, ठीक है। उसका ऑस्ट्रिया वीना में 1965 में जो फाउंड था वो हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है dash is the largest zoo in India. Largest zoo आपने बतानी है, Nehru zoological park, Delhi national zoological park, Alipore zoological garden, Indira Gandhi zoological park. तो इसका राइट आंसर आपने बताना क्या हो जाएगी, Alipore zoological garden. Option number C is the right answer आपका हो जाएगा, जो वेस्ट बंगाल कोलकाता में प्रेजेंट है। तो option number C is the right answer इस क्वेश्चन का हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The audible frequency range of a human ear, human ear की ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज कितनी हो जाएगी? तो वो हो जाएगी आपकी ट्वेंटी हर्ट्ज से लेके ट्वेंटी हर्ट्ज से लेके बीस हज़ार हर्ट्ज तक जो ऑडिबल साउंड है वो जहाँ पे हो जाएगी। Option number D is the right answer इस क्वेश्चन का आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हु डिस्कवर्ड वायरलेस कम्युनिकेशन? तो वायरलेस कम्युनिकेशन किसने डिस्कवर किया था? हर्ट्स ने, मैक्सवेल ने, मार्कोनी ने या न्यूटन ने? तो वायरलेस कम्युनिकेशन किसने जहाँ पे जो किया था? तो वायरलेस कम्युनिकेशन जो अठारह सौ चौरानवे में मार्कोनी ने किया था, ठीक है, मार्कोनी इसका right answer option number C is the right answer इस क्वेश्चन का आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The place where the computer store program and data is called, वो प्लेस बताने हैं जहां पे कंप्यूटर स्टोर करता है प्रोग्राम और डाटा को, उसको क्या बोलते हैं? बैकअप, मेमोरी, स्टोर हाउस या स्टोरेज यूनिट। तो उसको क्या बोलते हैं हम? जल्दी से आपने इसका आंसर बताना है। जहाँ पे सारा का सारा प्रोग्राम और डाटा जो हम स्टोर करते हैं वो क्या आ जाएगा हमारे पास? Storage unit. Option number D is the right answer आपका आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जो केमिकल यूज करते हैं हम फिक्सर इन फोटोग्राफी में, फोटोग्राफी में कौन सा केमिकल जो यूज़ है वो जहाँ पे करते हैं? तो जहाँ पे आपका दिया गया है sodium sulphate, sodium thiosulphate, ammonium persulphate जहाँ तो बोराक्स। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जो आपका <clears throat> sodium thiosulphate, option number B is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The disease athlete foot is caused by, athlete foot किसकी वजह से होता है? बैक्टीरिया, फंजाई, प्रोटोजोआ या नेमाटोड। तो एथलीट फुट आपका किसकी वजह से होता है? वो एक फंगल डिजीज है, यानी कि एक फंजाई की वजह से, फंगस की वजह से जो एथलीट फुट है वो जहां पे होता है। तो option number B is the right answer इस क्वेश्चन का आपका आ जाएगा। Next question, which of the following is a good source of vitamin E? तो विटामिन ई का आपने क्या बताना है? गुड सोर्स बताना है। विटामिन ई का क्या बताना है? गुड सोर्स बताना है। Meat, wheat germ oil, yellow yolk या फ्रेश वेजिटेबल। तो जहाँ पे क्या हो जाएगा? विटामिन ई का जो क्या हो जाएगा आपका wheat germ oil is the best source हो जाएगा। Next question, first women to become a chief minister of any state. First women बतानी है जो चीफ मिनिस्टर बनी थी किसी ना किसी स्टेट की। नंदनी, नंदनी सतपथी, डॉक्टर जे जयललिता, सुचेता कृपलानी या मायावती। जो सुचेता कृपलानी थी वो फर्स्ट इंडियन फाइटर और पॉलिटिशियन थी जो फर्स्ट वुमेन सीएम बनी थी उत्तर प्रदेश की। उन्होंने 1963 से लेके 1967 तक जो सर्व था वो जहाँ पे किया था।
नेक्स्ट आपने बताना है जो फर्स्ट आपका bi annual air force commander conference 2018 में हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? पुणे में, गुवाहाटी में, न्यू दिल्ली में या मुंबई में? तो वो आपका कहाँ पे हुआ था? जो इनॉग्रेट किया था डिफेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने, वो कब जहाँ पे किया गया था? न्यू दिल्ली में किया गया था 31 मई 2018 को। New Delhi option number C इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका आ जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट जो हमारा आ जाएगा मैथमेटिक्स सेक्शन हमारा रहेगा, इसके डिस्कस करते हैं। The sum of the square of three consecutive natural number, तीन कॉन्जिक्यूटिव नेचुरल नंबर उनका स्क्वायर जहाँ पे हमने करना है, तो हम मान लेते हैं हमारे पास तीन कॉन्जिक्यूटिव नंबर कौन से होते हैं, एक आ गया एक्स, एक आ जाएगा एक्स प्लस वन और एक आ गया एक्स प्लस टू। तो उनका स्क्वायर करना है और स्क्वायर करने के बाद उनका सम आ रहा है कितना, बीस सौ तीस आ रहा है, ठीक है। तो इन सब का स्क्वायर करेंगे, एक्स का स्क्वायर करेंगे, एक्स प्लस वन का स्क्वायर करेंगे और एक्स प्लस टू का स्क्वायर जहाँ पे करेंगे, ठीक है। तो जहाँ पे सबका स्क्वायर करेंगे, x x x x x का स्क्वायर करने के बाद कितना आ जाएगा मेरे पास, थ्री एक्स स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। और टू को थ्री से करेंगे तो सिक्स एक्स भी आ जाएगा, प्लस ऑफ सिक्स एक्स भी आ जाएगा, ठीक है। और क्या जहाँ पे आ जाएगा मेरे पास, टू का स्क्वायर फोर और वन कितना आ जाएगा फाइव, यानी कि बीस सौ तीस में से फाइव जाएंगे तो कितना आ जाएगा बीस सौ पच्चीस, तो बीस सौ पच्चीस आ जाएगा। जहाँ पे कितना आ जाएगा बीस सौ पच्चीस किसका हो जाता है पच्चीस का, तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया आपको, cube root of a number, किसी रूट का, किसी नंबर का क्यूब रूट दिया गया, वो नंबर हम x मान लेते हैं और उसको क्या बोला जा रहा है जहाँ पे अगर हम उस नंबर को when divided by five result is twenty five, तो रिजल्ट कितना आ रहा है ट्वेंटी फाइव। जब हम उसको किससे डिवाइड कर रहे हैं पाँच से, इस नंबर को पाँच से डिवाइड कर रहे हैं तो रिजल्ट कितना आ रहा है ट्वेंटी फाइव, यानी कि ये पाँच उधर चला जाएगा, ये पाँच दूसरी तरफ जाएगा तो क्या बन जाएगा जहाँ पे एक और पाँच आ जाएगा, पाँच का क्यूब, तो उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी जहाँ पे पाँच, ऑप्शन नंबर इसका क्या आ जाएगा ए, फाइव का क्यूब इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका आ जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा, व्हेन ने डिस्काउंट ऑफ बारह परसेंट, किसी चीज़ पे बारह परसेंट का डिस्काउंट है और बारह परसेंट का डिस्काउंट मिलने के बाद वो चीज़ कितनी मिल रही है अठासी प्रतिशत पे, यानी कि दो सौ चौंसठ की, यानी कि कितनी हुई वो अठासी प्रतिशत, अठासी बटे में कितना आ जाएगा सौ, किसी नंबर का x is equal to कितना हो जाएगा दो सौ चौंसठ, तो दो सौ चौंसठ आ जाएगा। तो अठासी को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे दो सौ चौंसठ, सौ को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन सौ इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपके आ जाएंगे मैथ के क्वेश्चन। अभी हम इस क्वेश्चन इधर तक ही रखते हैं, मैथ के क्वेश्चन आपको मैं पीडीएफ दे दूंगा, आप सॉल्व कर लीजिए, नहीं तो मैं मैथ का आपका नेक्स्ट पार्ट में इसका सारा का सारा आपको मैथ को करा दूंगा। अभी तक हमने इसके कितने एटी क्वेश्चन करे, आप अपना एटी में से स्कोर जो बताइए और अच्छे से अच्छे अपना जो स्कोर है वो करिए। कोई डाउट होगा कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए।